इस तरह से अल्कोहलों का वर्गीकरण जान लेने के बाद आइए अब हम इनकी नाम पद्धति जानते हैं। सबसे पहले हम अल्कोहल की नाम पद्धति जानेंगे, यानी कि इनका नामकरण किस प्रकार से किया जाता है। वैसे कक्षा ग्यारहवीं में हमने जब हाइड्रोकार्बन या उनके व्युत्पन्नों का नामकरण देखा था, तब हमने अल्कोहलों के नामकरण को सीखा था। इसे हम पुनः दोहराते हैं। जब भी हम अल्कोहल का नामकरण करते हैं तो अल्कोहल का नामकरण सामान्य पद्धति से भी किया जाता है। जैसे कि इसका जो सामान्य नाम दिया जाता है उसमें हाइड्रोक्सिल समूह से जुड़े हुए जो एल्किल समूह होते हैं उनके नाम के साथ यहाँ पर अल्कोहल सफिक्स के रूप में जोड़ दिया जाता है और इस तरह से इनका नामकरण किया जाता है। जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं, इसे सामान्य रूप से हम इस तरह से देखेंगे आर ओ एच, जो कि अल्कोहल की सामान्य संरचना होती है, जिसमें कि आर जो होगा वह कोई एल्किल समूह होगा और जो ओ एच है वह अल्कोहल होगा। अब यहाँ पर मान लीजिए हमारे पास है सी एच थ्री ओ एच, तो यहाँ पर सी एच थ्री जो कि मेथेन से निर्मित एल्किल समूह है और इसे हम कहते हैं मेथिल, और साथ ही साथ इसमें जो ओ एच समूह है इसके लिए शब्द उपयोग में लाया जाएगा अल्कोहल। तो इस तरह से इस समूह का जो, इस यौगिक का जो नाम होगा वो हो जाएगा मिथाइल अल्कोहल। इसी तरह से दूसरा हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे यहाँ पर है C H three C H two C H two C H two O H. तो यहाँ पर हम देखें कि यहाँ पर चार कार्बन वाले हाइड्रोकार्बन की एक श्रृंखला है, यानी कि ये ब्यूटेन से निर्मित है और ब्यूटेन से निर्मित है यानी कि जो एल्किल समूह होगा उसे हम कहेंगे ब्यूटिल। क्यों, और चूंकि ये जो सीधी श्रृंखला है, किसी प्रकार की शाखित श्रृंखला नहीं है, इसलिए इसका जो एल्किल मूलक होगा वह कहलाएगा नॉर्मल ब्यूटिल और साथ ही साथ इसमें पीछे हम अल्कोहल जोड़ देंगे तो इसका नाम हो जाएगा नॉर्मल ब्यूटिल अल्कोहल। इस तरह से सामान्य नाम इसमें दिए जाते हैं। लेकिन जब हम इनका आईयूपीएसी पद्धति से नामकरण करते हैं तो हम कुछ नियमों को ध्यान में रखते हैं। आईयूपीएसी पद्धति में हम अल्कोहल का नामकरण करने के लिए अल्कोहल जिस भी एल्केन का व्युत्पन्न होता है उस एल्केन के अंग्रेजी नाम के अंत के ई को हटाकर यहाँ पर हम ओ एल यानी कि ऑल सफिक्स या यहाँ पर अनुलग्न का उपयोग उसे जोड़ देते हैं।
इसी तरह से साथ ही साथ यहाँ पर जो प्रतिस्थापी होते हैं, यदि हाइड्रोक्सिल समूह के अलावा अन्य प्रतिस्थापी हैं तो उनको प्रतिस्थापियों की स्थिति को दर्शाने के लिए हम अंकों का उपयोग करते हैं। और यदि हमारे पास लंबी कार्बन श्रृंखला वाला अल्कोहल है तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, उसके लिए हम पहले लंबी श्रृंखला कार्बन की लंबी श्रृंखला चुनेंगे और उसके बाद इनका क्रमांकन उस तरफ से करते हैं जिधर से हाइड्रोक्सिल समूह पास होता है। इस तरह से और साथ ही साथ हाइड्रोक्सिल समूह तथा अन्य जो प्रतिस्थापी समूह वहाँ पर उपस्थित हैं उनकी स्थिति को दर्शाने के लिए हम उस कार्बन संख्या के द्वारा दर्शाते हैं जिस कार्बन से ये जुड़े हुए होते हैं। तो आइए कुछ उदाहरण हम देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण है C H three O H. यहाँ पर हम जानते हैं कि जो जो एल्केन है यहाँ पर एक कार्बन वाला है यानी कि मेथेन है। तो जब हम इसका नाम लिखेंगे तो मेथेन जो है उस उसके नाम के अंत का ई हटा देंगे और वहाँ पर हम ओ एल ऑल यहाँ पर उपयोग में लाएंगे। तो यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा मेथेनॉल। इसी तरह से हम अन्य उदाहरण ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर है C H three C H two C H two O H. यहाँ पर तीन कार्बन वाला ये हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न है, यानी कि यहाँ पर जो तीन कार्बन वाला एल्केन होगा प्रोपेन, और उसके नाम के अंत का ई हटाकर हम यहाँ पर अंत में ओ एल ऑल जोड़ेंगे। साथ ही साथ चूंकि यहाँ पर तीन कार्बन हैं और यहाँ पर जो हाइड्रोक्सिल समूह है वह पहले वाले कार्बन पर उपस्थित है और इसलिए इसकी स्थिति को दर्शाने के लिए हम उस कार्बन की संख्या को भी लिखेंगे। तो इस तरह से इसका नाम हो जाएगा प्रोपेन वन ऑल। इसी तरह से हम और उदाहरण ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर है C H three C H, इससे जुड़ा हुआ है ओ एच और साथ में सी एच थ्री। तो यहाँ पर हम देखें कि आ, सबसे पहले हम कार्बन श्रृंखला की नंबरिंग करेंगे। नंबरिंग करते समय यहाँ पर यहाँ पर तीन कार्बन हमें दिखाई दे रहे हैं, वन टू थ्री, और साथ ही साथ जो हाइड्रोक्सिल समूह है वह बीच वाले यानी कि दूसरे नंबर के कार्बन से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर और ये तीन कार्बन वाले हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न है, तो इसके लिए यहाँ पर नाम, इसका जो नाम होगा वो लिखा जाएगा प्रोपेन। प्रोपेन लिखते समय हम अंत के ई को नहीं लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम इसकी जो हाइड्रोक्सिल समूह की स्थिति दर्शाएंगे जो कि दो है, तो उसके बाद हम लिखेंगे प्रोपेन टू ऑल। तो इस तरह से इसका नामकरण होगा। इसी तरह से हमें जितनी भी लंबी श्रृंखला हो या शाखित श्रृंखला हो या फिर हाइड्रोक्सिल समूह के अलावा यहाँ पर कोई भी अन्य प्रतिस्थापी समूह उपस्थित हो तो उनका नामकरण हम इसी विधि के द्वारा करते हैं। जैसे यहाँ पर हम एक और उदाहरण ले सकते हैं, C H three C H और इससे जुड़ा हुआ एक मिथाइल समूह है सी एच थ्री और इसके बाद सी एच टू ओ एच। यहाँ पर भी सबसे पहले हम जो लंबी कार्बन श्रृंखला है उसका क्रमांकन करेंगे और क्रमांकन उस तरफ से करेंगे जिधर से हाइड्रोक्सिल समूह पास है। तो यहाँ पर हम देखेंगे प्रथम पहला जो नंबर हम देंगे उस कार्बन को देंगे जिसमें हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है, फिर ये दूसरा कार्बन होगा और ये तीसरा कार्बन होगा। यहाँ पर हम देखें कि जो दूसरा कार्बन है वहाँ पर एक अन्य प्रतिस्थापी मिथाइल समूह उपस्थित है। तो यहाँ पर मिथाइल समूह की भी स्थिति को यहाँ पर दर्शाएंगे और जो भी अन्य प्रतिस्थापी होंगे उन्हें हम प्रीफिक्स के रूप में लिखेंगे, पहले लिखेंगे और उसके बाद हम वर्ड रूट यानी कि मुख्य जो कार्बन श्रृंखला है उसका नाम लिखेंगे और फिर नाम का अंत हम मुख्य जो हमारा क्रियात्मक समूह है यानी कि ऑल हाइड्रोक्सिल समूह से करेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा two methyl propane one ol. तो इस तरह से हम इन भिन्न भिन्न प्रकार के उदाहरण ले सकते हैं। जैसे एक यहाँ पर उदाहरण और हम लेते हैं कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सी एच थ्री सी और इसके बाद हम देखें सी से एक और यहाँ पर जो साइड श्रृंखला यहाँ पर सी एच थ्री ऊपर दिख रहा है, सी एच थ्री नीचे भी दिख रहा है और इस कार्बन से जुड़ा हुआ है एक ओ एच समूह। तो अब यहाँ पर हमें सबसे पहले लंबी श्रृंखला चुननी है। तो यहाँ पर आप देखिए कि यदि हम बाईं ओर से यदि हम हाइड्रोक्सिल समूह से लंबी श्रृंखला चुनेंगे तो हमें दो ही कार्बन यहाँ पर मिल रहे हैं, लेकिन यदि हम ऊपर से नीचे जाते हुए यदि हम कार्बन की श्रृंखला चुनते हैं तो हमें तीन कार्बन की श्रृंखला मिलेगी। साथ ही साथ जो दूसरे नंबर का कार्बन होगा उसमें एक हमें मिथाइल समूह भी जुड़ा हुआ दिख रहा है और दूसरी ओर हमें इसमें हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ भी दिख रहा है। तो यहाँ पर हम देखें कि जो बीच वाला यानी कि दूसरे नंबर का जो कार्बन है उससे एक मिथाइल समूह और एक हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है। तो इस तरह से यहाँ पर हम इसका नामकरण करेंगे two methyl propane two ol, क्योंकि मिथाइल समूह और हाइड्रोक्सिल समूह दोनों ही दूसरे नंबर के कार्बन पर उपस्थित हैं। इसी तरह से हम और उदाहरण ले सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है ये जो संरचना है, यहाँ पर हम देखें कि सबसे पहले हम लंबी कार्बन श्रृंखला चुनते हैं।
और लंबी कार्बन श्रृंखला चुनने के लिए यहाँ पर हम देखें कि यहाँ पर वन टू दूसरे नंबर के कार्बन पर हाइड्रोक्सिल समूह है, उसके बाद तीसरे नंबर के कार्बन पर यहाँ पर इंगित हो रहा है कि यहाँ पर एक मिथाइल समूह उपस्थित है, उसके बाद चौथे नंबर का कार्बन है और ये पाँचवें नंबर का कार्बन है। तो इस प्रकार यहाँ पर हम देखें कि पांच चूंकि कार्बन यहाँ पर उपस्थित है तो यह पेंटेन जो हाइड्रोकार्बन है उसका डेरिवेटिव होगा, उसका व्युत्पन्न होगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो हाइड्रोक्सिल समूह है वह दूसरे नंबर के कार्बन पर उपस्थित है तथा जो मिथाइल समूह है वह तीसरे नंबर के कार्बन पर उपस्थित है। तो इसका नाम हो जाएगा three methyl pentane two ol. तो इस तरह से हम इसका नामकरण करेंगे। इसी तरह से हम एक और उदाहरण ले सकते हैं। यहाँ पर हम देखें कि जिधर से हाइड्रोक्सिल समूह पास है उधर से हम इसका नामकरण करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि पहले दूसरे के बाद तीसरे नंबर के कार्बन पर यहाँ पर हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है, उसके बाद चौथे नंबर के कार्बन पर एक एथाइल समूह जुड़ा हुआ है, साथ ही साथ यहाँ पर इसके बाद पांचवा, छठवां, सातवां और आठवां, आठ कार्बन की ये लंबी श्रृंखला हमें प्राप्त होती है। और आठ कार्बन है, इसका मतलब है कि यह ऑक्टेन हाइड्रोकार्बन का डेरिवेटिव है। तो यहाँ पर हम इसका नामकरण करेंगे। चूँकि चौथे नंबर पर यहाँ पर हम देखें कि एथाइल समूह उपस्थित है तो इसका नाम हो जाएगा four ethyl octane three ol, ये इसका नाम हो जाएगा, या इसे हम फोर एथाइल थ्री ऑक्टेनॉल भी लिख सकते हैं। इस तरह से हम देखें कि ये सभी जो अल्कोहल हमने देखे वो सभी मोनोहाइड्रिक अल्कोहल थे। अब हम बात करते हैं या नियम जानते हैं उन अल्कोहलों की या जिनमें कि एक से अधिक हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित होते हैं। तो जो पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल होते हैं उनका नामकरण करने के लिए हम एल्केन के नाम को, जिनका ये डेरिवेटिव होता है, उसको पूरा का पूरा वैसे ही लिखते हैं जैसे कि इसके इंग्लिश नाम में लिखा जाता है, यानी कि यहाँ पर हम ई को प्रतिस्थापित नहीं करते हैं, लेकिन इनके बाद में हम ऑल अनुलग्न अवश्य जोड़ते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें कि जो हाइड्रोक्सिल समूह की संख्या, क्योंकि यहाँ पर एक से अधिक हाइड्रोक्सिल समूह है, तो उनकी संख्या को दर्शाने के लिए हम जो यहाँ पर गुणात्मक पूर्व लग्न उपयोग में लाते हैं, जैसे दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा आदि। साथ ही साथ हाइड्रोक्सिल समूह की स्थिति को दर्शाने के लिए हम यहाँ पर उपयुक्त स्थिति सूचक अंकों का उपयोग करते हैं, जो कि वही अंक होते हैं या जो जब हम कार्बन श्रृंखला को अंक का क्रमांकन करते हैं उस समय जो कार्बन को नंबर दिए जाते हैं वही अंक इन हाइड्रोक्सिल समूह की स्थिति को दर्शाने के लिए दिए जाते हैं, क्योंकि वो उसी कार्बन से जुड़े हुए होते हैं। यहाँ पर हम उदाहरण ले सकते हैं, जैसे यहाँ पर सी एच टू इससे जुड़ा हुआ एक ओ एच है, फिर सी एच है, सी एच टू है और उसके बाद C H two O H है। तो यहाँ पर देखिए तीन कार्बन की यहाँ पर श्रृंखला हमें दिखाई दे रही है और इसमें से तीनों ही कार्बन पर हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर इसका जो नामकरण हम करेंगे, चूंकि तीन कार्बन है और इसलिए ये प्रोपेन का डेरिवेटिव होगा। और यहाँ पर हम बता दें कि जो प्रोपेन है वो पूरा लिखा जाएगा, यहाँ पर ई को हम विलोपित नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा इसका नाम प्रोपेन। और साथ ही साथ अब हाइड्रोक्सिल समूह की हमें स्थिति दर्शानी होगी और यहाँ पर तीनों हाइड्रोक्सिल समूह पहले, दूसरे और तीसरे कार्बन पर उपस्थित हैं, यानी कि वन टू थ्री पर उपस्थित हैं और इनकी जो संख्या है वह तीन है, इसलिए इसके लिए हम जो पूर्व लग्न उपयोग करेंगे वह करेंगे ट्राई। तो इस तरह से इसका जो नाम हो जाएगा वो हो जाएगा propane one two three triol, propane one two three triol. तो इस तरह से हम जो पॉलीहाइड्रिक ALCOHOLS हैं उनका नामकरण करते हैं। इसी तरह से यहाँ पर और उदाहरण हम ले सकते हैं, जैसे यहाँ पर है C H three C H जिससे जुड़ा हुआ है एक ओ एच समूह और उसके बाद है सी एच टू जिससे जुड़ा हुआ है एक अन्य ओ एच समूह। तो यहाँ पर भी हम इसका नामकरण करेंगे, तो चूंकि यहाँ पर भी तीन कार्बन हमें दिखाई दे रहे हैं तो ये होगा प्रोपेन का derivative, propane one two diol. तो इस तरह से पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल के नामकरण भी हम करते हैं। इसके अलावा हम देखें कि जो हाइड्रोकार्बन होते हैं वह चक्रीय साइक्लिक संरचना में भी हमें मिलते हैं और यदि और उनके किसी एक हाइड्रोजन को जब हम एक से अधिक हाइड्रोजन को जब हम हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित कर देते हैं तो हमें साइक्लिक अल्कोहल प्राप्त होते हैं। और ये जो साइक्लिक अल्कोहल हैं इनके नामकरण करने के लिए हम इनके नाम के पहले साइक्लो पूर्व लग्न का उपयोग करते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम एक उदाहरण दे सकते हैं, यहाँ पर आपको जो एलिफेटिक कंपाउंड चक्रीय एलिफेटिक यौगिक दिख रहा है जिसमें कि छह कार्बन की एक चैन दिखाई दे रही है और जिसमें कि एक हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर भी हम कार्बन का अंकन करेंगे और कार्बन का अंकन हम उस कार्बन से करते हैं जिससे कि हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा होता है। हाइड्रोक्सिल समूह के से जुड़े हुए कार्बन को हम पहला नंबर देते हैं। और इस तरह से तो यहाँ पर जो इसका नाम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर छह कार्बन है तो ये हेक्सेन का डेरिवेटिव होगा, तो यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा साइक्लोहेक्सेनॉल यहाँ पर। और यहाँ पर भी हम बता दें कि जो यहाँ पर जो हेक्सेन एल्केन होगा वहाँ उसका उपयोग भी हम उसमें अंत के ई को हटाकर करेंगे, तो इसका नाम हो जाएगा साइक्लोहेक्सेनॉल। इसी तरह से एक और उदाहरण हम देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए कि पांच कार्बन की एक चक्रीय संरचना आपको दिखाई दे रही है, जिसमें कि एक हाइड्रोक्सिल समूह भी उपस्थित है और एक मिथाइल समूह भी यहाँ पर उपस्थित है। तो यहाँ पर पुनः जो जिस कार्बन से हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है उसे हम पहला क्रमांक देंगे और उसके बाद जो मिथाइल समूह है उसे हम दूसरा क्रमांक देंगे, क्योंकि हम जानते हैं प्रतिस्थापियों की स्थिति का जो नंबरिंग हम इस तरह से करते हैं जिससे सभी प्रतिस्थापियों की जो नंबर है उनका योग किया जाए तो वो कम से कम आना चाहिए। तो इस तरह से यहाँ पर नंबरिंग हम करेंगे। हाइड्रोक्सिल समूह से जुड़े हुए कार्बन को पहला अंक देंगे, मिथाइल समूह से जुड़े हुए कार्बन को दूसरा अंक देंगे और इस तरह से हमें पांच कार्बन की श्रृंखला का यहाँ पर चक्र दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर ये पेंटेन का डेरिवेटिव होगा और इसका नामकरण करेंगे तो पहले हम प्रतिस्थापी को नामकरण नाम लिखेंगे प्रीफिक्स के तौर पर, फिर हम जो मुख्य कार्बन श्रृंखला है उसका नाम लिखेंगे और फिर अंत जो नाम का अंत होगा वो हम ऑल अनुलग्न के द्वारा करेंगे। तो इसका नाम हो जाएगा टू मिथाइल साइक्लोपेंटेनॉल। तो इस तरह से हम देखें कि बड़ी आसानी से कुछ नियमों को ध्यान में रखते हुए हम इन ALCOHOLS के नामकरण कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं फिनॉल का नामकरण किस तरह से किया जाता है। फिनॉल, जहाँ पर जो ये फीन P H E N E जो फीन शब्द दिख रहा है वह वास्तव में बेंजीन को दर्शाता है। तो इसका मतलब यह है कि फिनॉल में एक बेंजीन रिंग उपस्थित होती है और इसीलिए इन्हें हम बेंजेनॉल भी कहते हैं। बेंजीन जो का जो सबसे सरलतम हाइड्रोक्सिल व्युत्पन्न होता है वह है फिनॉल। और प्रायः जो इसका जो फिनॉल जो इसका सामान्य नाम भी होता है और इसका आईयूपीएसी के द्वारा समर्थित नाम भी यह है फिनॉल। इसके बाद हम देखें कि जो फिनॉल की जो संरचना होती है उसमें बेंजीन वलय, बेंजीन रिंग उपस्थित होती है और इसीलिए बेंजीन रिंग के जो हाइड्रोजन होते हैं वो भी यहाँ पर हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित रहते हैं और इस तरह से इनकी जो पोजीशन है ये आर्थो पोजीशन पर उपस्थित है, यानी कि वन टू स्थिति पर उपस्थित है या वन थ्री स्थिति पर उपस्थित है, मेटा पोजीशन पर उपस्थित हैं या फिर वन फोर यानी कि पैरा, एक दूसरे के से पैरा पोजीशन पर उपस्थित हैं। इसके आधार पर हम इनका नामकरण करते हैं। पहले हम कुछ उदाहरण लेते हैं मोनो हाइड्रोक्सी PHENOLS के, जिसमें कि जो बेंजीन रिंग में केवल एक ही हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित होता है। तो इसका सबसे सरल जो उदाहरण है वह है फिनॉल, जिसमें कि एक बेंजीन रिंग उपस्थित होती है और उसके एक हाइड्रोजन परमाणु को एक हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया जाता है। इसी तरह से हम देखें कि यदि बेंजीन रिंग में पहले से एक मिथाइल समूह उपस्थित हो और जिसका सामान्य नाम होता है टालुइन, और इस मिथाइल समूह के उपस्थित होने के साथ ही साथ यहाँ पर एक हाइड्रोजन परमाणु को एक हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया जाए, तो इस प्रकार की जो यौगिक हमें प्राप्त होता है उसका सामान्य नाम होता है क्रिसोल। और यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर जो मिथाइल समूह है और हाइड्रोक्सिल समूह है, ये दोनों एक दूसरे से पास-पास वाले कार्बन पर यानी कि वन टू पोजीशन पर उपस्थित हैं और इसलिए इस प्रकार के जो इनके सामान्य नाम होता है इसे हम आर्थोक्रिसोल कहते हैं। लेकिन जब हम इनका आईयूपीएसी नामकरण करेंगे तो हम यहाँ पर कार्बन की नंबरिंग करेंगे और कार्बन की नंबरिंग करते समय हम हाइड्रोक्सिल समूह वाले कार्बन को पहला अंक देंगे और मिथाइल समूह वाले कार्बन को दूसरा नंबर देंगे और इस तरह से इस यौगिक का नाम हो जाएगा टू मिथाइल फिनॉल। इसके बाद हम देखते हैं एक अन्य उदाहरण, यदि यहाँ पर जो मिथाइल समूह और हाइड्रोक्सिल समूह एक दूसरे से एक कार्बन के अंतर पर उपस्थित हो, यानी कि ये वन थ्री पोजीशन पर उपस्थित हो, तो उस समय जो इनकी स्थिति होगी वो हो जाएगी मेटा पोजीशन और इसलिए इस यौगिक को तब हम मेटाक्रिसोल कहते हैं। लेकिन जब हम इसका आईयूपीएसी नाम लिखेंगे तो ये हो जाएगा, क्योंकि जो हाइड्रोक्सिल समूह है उससे तीसरे नंबर के पोजीशन पर मिथाइल समूह उपस्थित है, इसलिए इसका नाम हो जाएगा थ्री मिथाइल फिनॉल। इसी तरह से यदि यहाँ पर हाइड्रोक्सिल समूह और मिथाइल समूह वन फोर पोजीशन पर या पैरा पोजीशन पर उपस्थित होंगे तो यहाँ पर इस यौगिक का जो सामान्य नाम होता है वो होता है पैराक्रिसोल। और यहाँ पर लेकिन जब इसका आईयूपीएसी नाम लिखेंगे तो ये हो जाएगा फोर मिथाइल फिनॉल।
तो इस तरह से मोनोहाइड्रोक्सी फिनॉल का हम नामकरण करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि डाईहाइड्रोक्सी व्युत्पन्न या जिसे हम डाई ऑल भी कहते हैं। तो यहाँ पर अब देखें कि एक बेंजीन रिंग में के दो हाइड्रोजन परमाणु को दो हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है। तो इस तरह से इस यौगिक का जो सामान्य नाम होता है वह होता है कैटेकॉल। और इसका लेकिन जब हम इसका नामकरण करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि ये बेंजीन से व्युत्पन्न है तो यहाँ पर हो जाएगा और दो यहाँ पर हाइड्रोक्सिल समूह है और दोनों हाइड्रोक्सिल समूह वन टू पोजीशन पर उपस्थित हैं। तो इस तरह से इनका नाम हो जाएगा बेंजीन वन टू डाई ऑल। इस तरह से इसका नामकरण किया जाएगा। इसी तरह से यदि ये वन थ्री पोजीशन पर उपस्थित हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन थ्री इसका जो पोजीशन पर उपस्थित होने पर जब तो इसका जो सामान्य नाम होता है वह होता है रिसोर्सिनॉल। लेकिन इसका आईयूपीएसी पद्धति में हम नाम लिखेंगे बेंजीन। यहाँ पर बेंजीन रिंग के साथ साथ यहाँ पर जो हाइड्रोक्सिल समूह है वन थ्री पोजीशन पर उपस्थित है, जिनकी संख्या दो है। तो इसे दर्शाने के लिए हम लिखेंगे बेंजीन वन थ्री डाई ऑल। इसी तरह से यहाँ पर जो हाइड्रोक्सिल समूह है वह वन फोर पोजीशन पर उपस्थित हो, तो इसे हम इसका जो आईयूपीएसी नाम हो जाएगा वह हो जाएगा बेंजीन वन फोर डाई ऑल। और साथ ही साथ इस जो यौगिक का नाम होता है, सामान्य नाम होता है, वह होता है हाइड्रोक्विनोन। तो इस तरह से हम इनका नामकरण कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और उदाहरण हम देखते हैं जिसमें कि हाइड्रोक्सिल समूह के अलावा अन्य प्रतिस्थापी भी उपस्थित हों। जैसे कि यहाँ पर आप उदाहरण देख सकते हैं, यहाँ पर एक बेंजीन रिंग में दो मिथाइल समूह भी उपस्थित है और एक हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है। तो यहाँ पर भी हम जो नाम पहले जो क्रमांकन करेंगे कार्बन रिंग का, तो उसमें कार्बन उस कार्बन को पहला अंक देंगे जो कि हाइड्रोक्सिल समूह से जुड़ा हुआ है। और उसके बाद हम इसमें बाकी के कार्बन के नंबरिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि दूसरे नंबर के कार्बन पर और छठे नंबर के कार्बन पर यहाँ पर दो मिथाइल समूह उपस्थित हैं। तो पहले हम जो प्रतिस्थापी हैं उनका नाम लिखेंगे, फिर उसके बाद हम जो फिनॉल है उसका नामकरण करेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा टू सिक्स डाईमेथाइल फिनॉल, इस यौगिक का नाम हो जाएगा। और इसे इसका जो सामान्य नाम होता है वह टू सिक्स जाइनॉल भी इसका नाम लिखा जाता है। इसके साथ साथ यदि यहाँ पर आप देख रहे हैं दूसरा उदाहरण है जिसमें कि बेंजीन रिंग में एक हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित हो है और साथ ही साथ पैरा पोजीशन पर एक क्लोराइडो समूह यहाँ पर उपस्थित है, तो इसका नाम हो जाएगा फोर क्लोरोफिनॉल।
या इसे हम पैराक्लोरोफिनॉल भी कह सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक अन्य उदाहरण देख रहा है जिसमें कि एक बेंजीन रिंग में तीन तीन हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित हैं। तो यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा one two three benzene triol. तो इस तरह से यहाँ पर हम भिन्न भिन्न प्रकार के प्रतिस्थापी युक्त फिनोलों का नामकरण कर सकते हैं। अल्कोहल और फिनोलों के नामकरण जान लेने के बाद आइए अब हम इन अल्कोहल समूह तथा फिनॉल समूह जो क्रियात्मक समूह हैं उनकी संरचना को जानें। यदि हम यहाँ पर अल्कोहल की संरचना देखें तो अल्कोहल में जो हाइड्रोक्सिल समूह होता है यानी कि OH समूह में जो ऑक्सीजन है वह ऑक्सीजन तथा कार्बन आपस में सिग्मा आबंध के द्वारा जुड़े हुए होते हैं और ये जो सिग्मा आबंध है वह कार्बन के sp3 संकरित ऑर्बिटल तथा ऑक्सीजन के sp3 संकरित ऑर्बिटलों के अतिव्यापन के फलस्वरूप बनता है। अब चूंकि यहाँ पर sp3 प्रकार का संकरण हुआ है अतः यहाँ पर जो आबंध कोण है वह 109 डिग्री 28 मिनट का होना चाहिए, जो कि sp3 संकरित ऑर्बिटलों में प्रायः पाया जाता है। लेकिन चूंकि यहाँ पर ऑक्सीजन के पास दो दो लोन पेयर उपस्थित होते हैं और इन लोन पेयर में प्रतिकर्षण होने की वजह से जो कार्बन ऑक्सीजन हाइड्रोजन जो आबंध कोण होता है वह थोड़ा सा कम हो जाता है, यानी कि चतुष्फलकीय आबंध कोण की तुलना में ये थोड़ा सा कम हो जाता है और इसका मान 108.9 डिग्री रह जाता है। इसके अलावा हम देखें कि यहाँ पर जो कार्बन और ऑक्सीजन के आबंध लंबाई होती है वह 142 पिकोमीटर होती है और साथ ही साथ यहाँ पर जो ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच आबंध लंबाई होती है वह 96 पिकोमीटर होती है। इसी तरह से अब यहाँ पर हम देखें जो फिनॉल की संरचना, तो फिनॉल की संरचना में जो हाइड्रोक्सिल समूह यहाँ पर हम देखें कि एरोमेटिक रिंग से जुड़ा हुआ होता है और जो एरोमेटिक रिंग का जो कार्बन होता है वह हम जानते हैं sp2 संकरित कार्बन होता है। यहाँ पर जो फिनॉल में कार्बन और ऑक्सीजन की जो बंध लंबाई होती है वह अल्कोहल की तुलना में कम होती है। यहाँ पर इसकी जो बंध लंबाई है वह 136 पिकोमीटर होती है। साथ ही साथ जो कि मेथेनॉल या जो हम कहें अल्कोहल में उपस्थित बंध लंबाई से थोड़ी सी कम होती है। और इसके पीछे कारण है कि जो यहाँ पर ऑक्सीजन के जो असहभाजित इलेक्ट्रॉन युग्म है, यानी कि जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, वो एरोमेटिक रिंग के जो पाई इलेक्ट्रॉन है उनके साथ ये संयुग्मन कॉन्जुगेशन में उपस्थित होते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर देखें कि जो कार्बन है वह sp2 संकरित होता है और तथा जबकि ऑक्सीजन का यहाँ पर sp3 संकरित ऑर्बिटलों से यह जुड़ा हुआ होता है। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें कि जो sp2 संकरित संकरण होने की वजह से यहाँ पर जो बंध लंबाई होती है वह भी थोड़ी सी कम हो जाती है। लेकिन यहाँ पर जो आबंध कोण है, यानी कि जो बेंजीन रिंग वाले कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच जो आबंध कोण होता है वह 109 डिग्री का पाया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर जैसे कि मैंने पहले बताया, कार्बन और ऑक्सीजन की आबंध लंबाई होती है वह अल्कोहल की तुलना में कम होती है और 136 पिकोमीटर होती है।